हेलो बच्चों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे अपने यूट्यूब चैनल पर Vidya's Masti ki Pathshala। तो बच्चों, हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में क्या पढ़ा था? हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में Angles ये चैप्टर शुरू कर दिया था, बराबर है सेकंड चैप्टर। उसमें हम लोगों ने Angles के टाइप पढ़े थे, बराबर है। कौन कौन से थे वो? जीरो, zero angle, बराबर है। zero angle हम कब बोलते थे? जब कोई भी एक लाइन जीरो से स्टार्ट होकर वो जीरो पर ही रुकती थी, सेकंड लाइन उसकी जीरो पर ही रुकती थी, उसे हम क्या बोलते थे? Zero angle. उसके बाद हमने पढ़ा था Right angle, जो 90 डिग्री फॉर्म करता है वो क्या होता है? Right angle. 90 से छोटा अगर हुआ तो वो acute angle, अगर 90 से बड़ा हुआ तो वो obtuse angle, बराबर है। ऐसे पढ़ा था। उसके बाद अगर कोई जीरो से स्टार्ट होकर पूरा एंगल कंप्लीट करता है 180 तक, तो वो क्या हो गया? Straight angle, बराबर है। क्या हो गया वो? Straight angle, बराबर है कि नहीं? तो हम लोगों ने क्या पढ़ा था उसके बाद? Straight angle. Then उसके बाद हम लोगों ने एक पढ़ा था Reflex angle. अगर कोई angle 180, 180 यहाँ तक होता है ना, बराबर है, यहाँ तक होता है, अगर इससे ज़्यादा होता है, 180 से थोड़ा ज़्यादा होता है, ठीक है, तो उसे हम क्या बोलते हैं? Reflex angle. क्या बोलेंगे? Reflex angle. समझे बच्चों? उसके बाद, उसके बाद हम लोगों ने एक और पढ़ा था, अगर कोई एंगल जीरो से स्टार्ट होकर पूरा सर्कल कंप्लीट कर कर इसी जीरो पर वापस आता है तो वो क्या फॉर्म करता है? 360 डिग्री का एंगल फॉर्म करता है, ठीक है, मतलब वो पूरा सर्कल कंप्लीट करता है। और हमारा एरिया क्या होता है सर्कल का? 360 डिग्री। तो इसीलिए ये जो आपका, अ, एंगल का नाम होगा वो होगा complete angle. क्या बोलेंगे हम लोग? Complete angle, ठीक है, इतना समझ गए। तो अभी हम क्या देखेंगे? Practice set 2, ये हम इस लेक्चर से स्टार्ट करेंगे। इसमें सिर्फ 4 क्वेश्चन है, वो हम 4 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। अभी सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखो बच्चों, यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला है? मैच द पेयर, ठीक है, मैच करना है हमें पेयर्स को। आपको एंगल के नंबर दिए हैं, हमें उसका एंगल का टाइप ढूंढना है, ठीक है। सबसे पहले क्या है? 180 डिग्री। तो मैंने 180 डिग्री क्या बोला था? मैंने 180 डिग्री बोला था। ये देखो यहाँ पर आपको प्रोटेक्टर दिख रहा होगा, तो यहाँ पर देखो जीरो से अगर मैंने स्टार्ट किया तो वो कहाँ पर आके रुकेगा? 180 पर। ये देखो 180। अगर मैंने ये नीचे वाला जीरो लिया है तो ये पूरा सर्कल कंप्लीट करके इस 180 तक आएगा। और ये अगर मैंने 180 लिया तो इसका पूरा ये सर्कल कंप्लीट कर कर ये वाला ज़ीरो आएगा। ऐसा नहीं चलेगा कि मैंने ये ज़ीरो कंसिडर करके ये वन, ये ज़ीरो कंसिडर कर लिया, ठीक है। इस ज़ीरो से इस ज़ीरो तक नहीं आना, ठीक है। अगर बाहर वाली लाइन ली तो मुझे पूरे वक्त बाहर वाली लाइन लेनी है, अगर मैंने अंदर वाली लाइन ली तो पूरे वक्त मुझे अंदर वाली लाइन लेनी है, ठीक है। इतना समझ गए? तो हमारा 180 डिग्री कहाँ आ गया? Straight angle. देखो स्ट्रेट लाइन पर है तो क्या हो गया वो? Straight angle, बराबर है। तो मेरा फर्स्ट, मेरा फर्स्ट angle का आंसर क्या हो गया? Straight angle. देखो फर्स्ट का आंसर हो गया Straight angle. उसके बाद इसको हम, हम थोड़ा सा अच्छे से करते हैं। तो फर्स्ट का आंसर हो गया Straight angle. उसके बाद, उसके बाद हमारे पास है टू फोर्टी डिग्री। अभी बच्चों टू फोर्टी डिग्री कहाँ पर आता है? देखो ऐसे हमारा ज़ीरो से स्टार्ट होता है, बराबर है, फिर वो ऐसा वन एटी डिग्री कंप्लीट करता है, बराबर है, यहाँ तक वन एटी डिग्री हमारे कंप्लीट हो जाएंगे। उसके बाद two hundred, two twenty, then two forty आएगा। तो ये यहाँ पर टू फोर्टी आएगा, बराबर है। मतलब ये आगे चलकर यहाँ तक हमारा angle कंप्लीट करेगा। तो अगर कोई भी angle वन एटी से बड़ा है तो हम उसे क्या बोलेंगे? Reflex angle. उसे हम क्या बोलेंगे? Reflex angle, ठीक है। तो टू फोर्टी का आंसर हो गया Reflex angle. उसके बाद, उसके बाद देखो बच्चों three sixty degree. Three sixty degree कैसे होगा? पूरा एक कंप्लीट करेगा जब भी सर्कल तब वो थ्री सिक्सटी बनेगा। मतलब अगर मैंने कोई angle ज़ीरो से स्टार्ट किया तो वो कंप्लीट एक सर्कल घूम कर आएगा फिर से, तो वो क्या होगा? वो क्या होगा? थ्री सिक्सटी डिग्री। समझ में आया? तो उसे हम बोलेंगे complete angle. क्या बोलेंगे हम लोग? Complete angle. ये देखो यहाँ पर है complete angle. उसके बाद लास्ट है zero angle. अब ये ज़ीरो, ज़ीरो के नाम पर ही है zero angle. वो कैसे? ज़ीरो से स्टार्ट होता है और वो ज़ीरो पर ही रुकता है, वो आगे बढ़ता ही नहीं है, ठीक है। तो वो हो गया zero angle, ठीक है। लेकिन इसमें आपको कंफ्यूजन होगा कि complete angle और zero angle में डिफरेंस क्या है। तो zero angle मतलब ये ज़ीरो से स्टार्ट होता है और ज़ीरो पर ही रुकता है, ये कहीं नहीं जाता। लेकिन जो हमारा थ्री सिक्सटी का होता है complete angle, वो ज़ीरो से स्टार्ट होता है, पूरा एक सर्कल कंप्लीट करके आता है और उसके बाद ज़ीरो पर रुकता है, तो वो हो गया हमारा थ्री सिक्सटी डिग्री का angle. तो हमारा लास्ट वाला आंसर क्या हो गया? ज़ीरो का, ज़ीरो का आंसर हो गया हमारा ए, ठीक है, ए। तो ये हो गया आपके मैच the pairs. उसके बाद, उसके बाद आते हैं बात सेकंड क्वेश्चन की। सेकंड क्वेश्चन में क्या दिया है बच्चों? आपको कुछ Angles के नंबर दिए हैं, आपको वहाँ पर Angles के नेम लिखने हैं, ठीक है। तो देखो फर्स्ट का आंसर क्या होगा? फर्स्ट 75 डिग्री। 75 डिग्री ये छोटा है नाइन, नाइन्टी डिग्री से, और 90 से छोटा मतलब एक्यूट, Right angle से छोटा क्या होगा? Acute angle. क्या होगा बच्चों? Acute acute angle, ठीक है, acute angle. उसके बाद सेकेंड, सेकेंड देखो क्या है, फर्स्ट हो गया, सेकेंड ज़ीरो डिग्री। अभी अगर कोई angle ज़ीरो से शुरू होकर ज़ीरो पर ही है तो उसे हम क्या बोलते थे, zero angle. क्या बोलेंगे, zero angle. उसके बाद थर्ड, अगर कोई angle two four, two, two fifteen है, टू फिफ्टीन कहाँ पर आएगा, ये ज़ीरो से स्टार्ट कर दिया मैंने, वो गोल घूमकर वन एटी तक आएगा पहले, उसके बाद मेरा गोल घूमकर उसके बाद को, कौन कौन सा कंप्लीट करेगा, two hundred, two ten, then two fifteen आएगा, बराबर है। तो वो क्या हो गया, ये क्या हो गया, Reflex angle, मतलब वो वन एटी से बड़ा है तो Reflex angle, ठीक है, Reflex angle. Then fourth आएगा आपका, फोर्थ क्या है, थ्री सिक्सटी डिग्री। अभी थ्री सिक्सटी डिग्री कहाँ पर होता है, जहाँ पर पूरा एक सर्कल कंप्लीट करता है, मतलब ये ज़ीरो से आया, ये नीचे पूरे ऊपर वाले वन एटी कंप्लीट कर दिए और फिर यहाँ से ये कंप्लीट करके आया ये थ्री सिक्सटी, यहाँ पर नीचे से ऐसे थ्री सिक्सटी पर आया, तो इसे हम क्या बोलेंगे, कंप्लीट, complete angle. क्यों? क्योंकि आधी, आधा angle वन एटी डिग्री होता है तो वन एटी मतलब हाफ सर्कल, तो ये पूरा अगर करेगा तो इसे बोलते हैं हम लोग थ्री सिक्सटी complete angle, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ को, फिफ्थ देखो, फिफ्थ में क्या दिया है, वन ट्वेंटी डिग्री। अभी वन ट्वेंटी डिग्री कहाँ पर है, greater than, greater than ninety degree, बराबर है, नाइन्टी से बड़ा है, यहाँ पर है, देखो यहाँ पर मैंने नीचे वाली लाइन, लाइन पकड़ी है, तो यहाँ पर है वन, वन ट्वेंटी डिग्री, देखो तो ये नाइन्टी से बड़ा है, तो ये कौन सा हो गया, obtuse angle. कौन सा हो गया, obtuse angle, बराबर है, obtuse angle. उसके बाद सिक्स हो गया हमारा, सॉरी ये सिक्स हो गया, मैंने बीच में कौन सा छोड़ दिया क्या, हाँ तो बच्चों जो हम लोगों का फिफ्थ नंबर का लिया वन, वन एटी डिग्री का, वो मैंने लिया ही नहीं, तो मैं इधर लेती हूँ ये फिफ्थ नंबर का, ये हमारा मैंने सिक्स नंबर का लिया है, ठीक है, ये सिक्स नंबर का है, सॉरी बच्चों, ये जो व-, ये वन ट्वेंटी का है, ठीक है, ये वन ट्वेंटी डिग्री का है, सॉरी। अभी हम फिफ्थ देखते हैं ये वन एटी वाला, तो वन एटी मतलब ये कहाँ पर होगा, ज़ीरो, ये देखो ज़ीरो, ज़ीरो से स्टार्ट होके ये इधर वन एटी तक, तक आएगा, तो इसे क्या बोलेंगे हम लोग, straight angle. क्या बोलेंगे, straight angle, ठीक है। ये आपका फिफ्थ है यहाँ पर, उसके बाद ये सिक्स्थ है, ये, ये देखो यहाँ पर एक सिक्स्थ है, मैंने ये पहले ले लिया, तो वन एटी, वन ट्वेंटी, ठीक है। उसके बाद सेवन देखो, सेवन क्या है, one forty eight degree, seventh है वन फोर्टी एट डिग्री। तो अगर कोई angle ज़ीरो से स्टार्ट होता है और वन फोर्टी एट मतलब यहाँ कब, यहाँ, यहाँ पर आएगा, बराबर है, तो ये देखो ग्रेटर देन क्या है, ग्रेटर देन नाइन्टी है, बराबर है, तो इसे हम क्या बोल-, बोलेंगे फिर से, obtuse angle. क्या बोलेंगे, obtuse angle, ठीक है। उसके बाद सिक्स, सेवेंथ और हो गया ये अभी एट, एट देखो, एट क्या है, नाइन्टी डिग्री, तो नाइन्टी डिग्री कहाँ पर है, ये देखो बिल्कुल स्ट्रेट है ऐसे, तो इसे बोलेंगे हम लोग Right angle. क्या बोलेंगे, Right angle, ओके।
तो सबसे पहले हम लोगों ने कौन सा दिए देखा, 75 acute angle, zero degree, zero angle, 215 reflex angle, उसके बाद 360 complete angle, उसके बाद मैंने पहले लिया है सिक्स वाला 120 obtuse angle, उसके बाद फिफ्थ वाला है 180 straight angle, उसके बाद मैंने सेवन्थ लिया 148 obtuse angle and then 90 degree right angle. समझ गए? तो ये आपके होंगे टाइप्स। अभी थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन में क्या दिया है, आपको डायग्राम दी है, इसके ऊपर से आपको अंदाज़ा लगाकर समझना है कि क्या हमारा आंसर हो सकता है। प्रोटेक्टर पर ऐसे आ, हम लोग इसको मेजर कर सकते हैं, ठीक है, कि हमारा एंगल क्या हो सकता है, ठीक है। मेजर नहीं करना, हमें एंगल नहीं लिखना, हमें सिर्फ उसका नाम लिखना है, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन में देखो फर्स्ट डायग्राम क्या दी है, ये छोटी है, देखो छोटा है, 90 डिग्री कहाँ पर होता है, स्ट्रेट होता है, तो ये लगभग ऐसे आएगा 90 डिग्री, उससे छोटा दिख रहा है, तो ये क्या होगा, फर्स्ट का आंसर होगा एक्यूट, acute angle, बराबर है। उसके बाद बी, ये ए हो गया, उसके बाद बी, बी में क्या दिया है, देखो स्ट्रेट दिया है, बिल्कुल स्ट्रेट। हमारे, हम लोग अभी तक ऐसे लेते थे, बराबर है, Right angle, लेकिन ये उल्टा है, ऐसे है, ठीक है। तो इसे हम क्या बोलेंगे, Right angle ही बोलेंगे। क्या बोलेंगे, Right angle, ठीक है बच्चों, Right angle. उसके बाद सी क्वेश्चन, देखो ये हमें एक लाइन दी है, ठीक है, ये यहाँ से यहाँ तक है, तो हम लोग क्या सोच सकते हैं, ये यहाँ अपना इतना एंगल बताना है, तो ये कौन सा होगा, obtuse angle हो जाएगा। ऐसे ऐसे अगर ये 90 से बड़ा है, यहाँ पर 90 है, लेकिन हमें कौन सा एंगल बताना है, ये जो नीचे वाला है, यहाँ से यहाँ तक दिख रहा है एरो, ये हमें बताना है। मतलब कंसिडर करो कि ये ज़ीरो है हमारा ज़ीरो, और ये बिल्कुल यहाँ से यहाँ तक गया है, तो देखो बच्चों यहाँ पर 180 डिग्री आ जाएगा, और ये 180 को भी पार करके आगे जा रहा है, तो ये 180 को भी आगे पार करके जा रहा है, तो वो क्या कौन सा होगा हमारा, Reflex angle. कौन सा होगा बच्चों, Reflex angle. जहाँ पर आपको एरो दिया है कि ये फाइंड करना है, उसी को फाइंड करना है, ठीक है, ऊपर वाले को नहीं, वरना आप उसमें कंफ्यूजन हो सकते हो, कंफ्यूजन हो सकता है। उसके बाद डी देखो, डी में क्या है, डी में देखो यहाँ पर ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है, और ये देखो ये सर्कल ऐसे कंप्लीट करके यहाँ पर एरो जा रहा है इस साइड में, अपोजिट साइड में, तो ये कौन सा एंगल फॉर्म कर रहा है, straight angle, 180 डिग्री का straight angle, बराबर है straight angle. उसके बाद ई, ई पर देखो ई कौन सा है, ये देखो यहाँ पर ज़ीरो से स्टार्ट हुआ और एरो दिख ही नहीं रहा, मतलब ज़ीरो से स्टार्ट हुआ और सिर्फ ज़ीरो पर ही रुका हुआ है, तो वो कौन सा होगा, zero angle, वो कौन सा होगा, zero angle. उसके बाद एफ, ये देखो आपको दिखाई दे रहा होगा ये ज़ीरो से स्टार्ट किया, लेकिन ये ऐसा एक कंप्लीट सर्कल करके आया, और ये देखो दूसरा एरो भी आपको दिख रहा होगा, तो क्या होगा वो, वो होगा complete angle. कौन सा, complete complete angle क्यों? उसने 360 डिग्री फॉर्म कर दिए, इसलिए वो होगा complete angle. तो यहाँ पर आपके कौन से तीन क्वेश्चन खत्म हो गए। अभी बच्चों आगे देखते हैं, एक लास्ट क्वेश्चन बचा हुआ है, वो है हमारा फोर्थ वाला। उसमें आपको क्या दिया है, प्रोटेक्टर का यूज़ करके हमें क्या करना है, हमें acute angle, right angle and obtuse angle ऐसे कुछ फॉर्म करने हैं, ठीक है। तो देखो अभी मेरे पास कोई ज्योमेट्रिकल टूल ऑनलाइन अवेलेबल नहीं है, तो मैं यहाँ पर से ही आपको समझाती हूँ। आप प्रोटेक्टर को रखिए अपने पेज पर और उसको निकालने की कोशिश करिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम करेंगे acute angle, या चलो right angle करते हैं पहले। सबसे पहले हम लोग Right angle फॉर्म करते हैं। Right angle मतलब ये देखो जीरो से स्टार्ट होगा और कहाँ तक जाएगा, नाइन्टी तक। तो वो क्या होगा, वो होगा आपका, क्या होगा आपको आपका Right angle. तो क्या करेंगे, ज़ीरो से स्टार्ट हो गया और वो कहाँ पर ख़त्म हो गया, नाइन्टी पर, यहाँ पर। तो वो कौन सा एंगल हो गया आपका, नाइन्टी डिग्री। कौन सा हो गया, नाइन्टी डिग्री। ये देखो यहाँ पर नाइन्टी डिग्री लिख देंगे और यहाँ पर हम नाम दे देंगे ए बी सी। तो ये कौन सा हो गया आपका, Right angle. अभी इससे छोटा होगा तो वो कौन सा होगा, acute angle. तो वो हम कैसे निकालेंगे, अभी देखो इस ये जो आपका प्रोटेक्टर है, हम इसको क्या करेंगे, पेज पर रखेंगे। ऐसा समझो कोई इसको मैंने पेज पर रखा है। उसके बाद उसके बाद मैं देखूंगी पेंसिल से मेरा पहले सबसे पहले zero angle कहाँ पर आता है, तो मैं यहाँ पर ऐसे टिक कर दूंगी। देखो ज़ीरो पर मैंने यहाँ पर टिक कर दिया। उसके बाद मुझे acute angle निकालना है, तो वो मुझे क्या चाहिए, वो मुझे 90 डिग्री से छोटा चाहिए, बराबर है। तो अगर मैंने 75 डिग्री ले लिया या 65, चलो ये देखो अभी क्या पर है, मैंने नीचे वाला ज़ीरो कंसिडर किया है, तो मैं नी, नीचे वाले लाइन पर ही आऊँगी 60, तो ये देखो 60 आ गया यहाँ पर, और उसके बाद मैंने 65 लिया, तो 60 और 70 के बीच में कितने टेन लाइन टेन लाइन है, तो 65 कहाँ पर आएगा, ये बीच में आएगा, बराबर है। तो मेरा ये ये पॉइंट हो गया 65 डिग्री का, समझे, इतना समझ गए आप लोग? हाँ, तो अभी आपको 65 कहाँ पर होगा ये समझ में आया होगा। ये देखो यहाँ से हम लोगों ने निकाल दी बीच में से ऐसे, और ये zero angle ऐसे बन जाएगा हमारा सिक्सटी फाइव डिग्री। तो यहाँ पर देखिए acute angle पर ये मेरा ज़ीरो डिग्री हो जाएगा। उसके बाद मेरा सिक्सटी फाइव कहाँ पर आएगा, ये देखो ये यहाँ से ऐसे ये यहाँ पर आएगा, ठीक है, ये लगभग यहाँ पर आएगा। तो वो मेरा क्या बन गया, सिक्सटी फाइव डिग्री का एंगल बन गया। तो जस्ट वन मिनट हम ये करते हैं। हाँ, तो ये हमारा कहाँ पर बन गया, ये देखो सिक्सटी फाइव लगभग ऐसे बन गया हमारा। अब ये बुक पर निकालना, ठीक है। ये मेरा ज़ीरो डिग्री के बाद ऐसे सिक्सटी फाइव इधर इधर ऐसे बन गया, ठीक है। अभी मेरे पास मैंने वो मेजर करके नहीं लिया है, आप लोग मेजर करके लेंगे, ठीक है। ऐसे नाइन्टी से छोटा मुझे क्या मिल गया, सिक्सटी फाइव डिग्री का एंगल, मतलब ये ए होगा, ये बी और ये सी। समझ गए आप लोग कैसे निकालेंगे सिक्सटी फाइव डिग्री का। उसके बाद सिक्सटी फाइव निकालो, फिफ्टी फाइव निकालो, सिर्फ फिफ्टीन निकालो, कुछ भी निकालो, सिर्फ फाइव डिग्री भी निकाल सकते हो आप लोग, लेकिन वो acute angle निकाल रहे हैं तो वो लेस देन नाइन्टी होना चाहिए, नाइन्टी से छोटा होना चाहिए, ठीक है। अभी निकालेंगे obtuse angle. Obtuse angle कौन से निकालेंगे, कौन से डिग्री का, अभी निकालते हैं हम लोग वन फोर्टी फाइव डिग्री का। तो देखो बच्चों, कोई भी कंसिडर कर सकते हो। तो देखो मैंने अगर ज़ीरो से स्टार्ट किया, ये नीचे वाला ज़ीरो अगर मैंने कंसिडर किया तो वो लाइन दिखूंगी कि वहाँ पर 145 कहाँ पर है। ये देखो 145, 140 और 150 के बीच में है, ये देखो यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर टिक कर दूंगी और ज़ीरो पर टिक कर दूंगी। उसके बाद इस प्रोटेक्टर को हटाकर मैं ऐसे एक लाइन जो ज्वाइन करूँगी और ऐसे एक लाइन ज्वाइन करूँगी और मुझे क्या मिलेगा, obtuse angle मिलेगा। क्या मिलेगा, obtuse angle. तो ये लगभग कैसे होगा, देखो ये ऐसे होगा। मैंने ज़ीरो से स्टार्ट किया, बराबर है, और मेरा obtuse angle कहाँ पर आया, ये ऐसे यहाँ पर आया लगभग, ठीक है। तो ऐसे हम लिखेंगे, इसको लिखेंगे ए, इसको लिखेंगे बी और इसको लिखेंगे सी। और यहाँ पर हमारा कौन सा एंगल लिया था हम लोगों ने, 145 डिग्री का। तो समझे, इसको सिर्फ आपको बुक कर, बुक पर रख कर एक एक एंगल देखना है और उसको टिक करके वहाँ पर ज्वाइन करनी है लाइन। तो यहाँ पर आपकी एक्सरसाइज वन, सॉरी एक्सरसाइज टू ख़त्म होती है। अब इसके बाद देखेंगे हम लोग कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लेंगे आगे की practice set 3 के लिए, ठीक है। तो अभी हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट practice set के साथ। तो तब तक बाय बाय। आप लोग subscribe करिए इस चैनल को, शेयर करिए और लाइक करिए। Thank you.